So hello everyone, welcome to India's number one platform for the preparation of CSAT और you can say that GS paper two. तो स्टूडेंट्स देखो, आज मैंने कुछ नहीं लिखा हुआ, UPSC CSAT सिर्फ 2024 लिखा हुआ है। रीजन, <coughs> ये आज का जो मेरा छोटा सा सेशन रहने वाला ना, इसमें ना ही मैं बात करूंगा एप्टीट्यूड की, ना ही मैं किसी टॉपिक की बात करूंगा, ना ही मैं बात करूंगा आपसे किसी क्वेश्चन की। मैं एक जनरल डिस्कशन के तौर पे इस <coughs> बेसिकली वीडियो को लेके आया हूं। क्यों? मैक्सिमम बच्चे, कई स्टूडेंट लास्ट ईयर या बाईस से तेईस की बात करूं, सर मेरा पॉइंट फाइव नंबर से रह गया, सर एक क्वेश्चन और ठीक होता ना, उनकी एक बात और थी, Negative Marking हुई थी। तो आज का हमारा सेशन जो है <coughs> वो इस Negative Marking को लेके ही है कि how to avoid <coughs> Negative Marking, कि मैं Negative Marking को कैसे अवॉइड करूं, मैं क्या वो तरीके अपनाऊं, क्या वो मेथड, क्या कोई ऐसी टेक्निक है <coughs> कि जहां पे मेरे पास सिर्फ एक पॉजिटिव आउटपुट में लेके चलूं इसको। मैं कहने का मतलब क्या है कि मैं जो है सिर्फ ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन करेक्ट कर पाऊं और जो क्वेश्चन गलत मैं कर रहा हूं या कर रही हूं उनको मैं कहीं ना कहीं अवॉइड कर सकूं। क्योंकि होता क्या है, अब हो क्या रहा है, वन थर्ड आपकी Negative Marking भी है, ठीक है। सपोज करो आप बिल्कुल बॉर्डर लाइन पे खड़े हैं, ठीक है, जितने मार्क्स चाहिए उससे एक दो नंबर आपका ज़्यादा है, उसी दौरान एक से दो क्वेश्चन आपके नेगेटिव हो गए तो आप वही फ्रेम से टोटली आउट हो गए। सो, कई बार होता क्या है, ज़्यादा ठीक करते करते ना कॉन्फिडेंस लेवल ऐसा बूस्टअप हो जाता है कि नहीं ये तो ठीक ही होगा, ऐसे कैसे गलत हो सकता है। तो ये धारणा थोड़ी सी चेंज करनी पड़ेगी। अब हमें थोड़ा सा एक अच्छी चीज़ों को साथ लेके चलना पड़ेगा और जो बुरी आदतें उनको छोड़ना पड़ेगा। बुरी आदतें क्या है वो धीरे धीरे जैसे जैसे आप इस वीडियो को देखेंगे वो समझ आता जाएगा। तो प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा आपने शेयर करना, लाइक करना और सब्सक्राइब कर लेना चैनल को। रीज़न क्या है, जब आप पेपर दोगे ना इन चीज़ों का खास ख्याल रखना, और मैं चाहूँगा ये वीडियो सब स्टूडेंट्स तक पहुंचे, जितने बच्चे हैं सब एटलीस्ट एक बार इस वीडियो को देख लें, ताकि कोई भी बच्चा इस वजह से बाहर ना हो कि उसके कुछ क्वेश्चन अगर सही होते या वो Negative Marking ना करवाता या करवाती तो वो आज मेंस लिख रहा होता है, लिख रही होती है, ठीक है। तो प्लीज़ मैं चाहूँगा आप शेयर ज़रूर करें, किसी का भला करो। वो कहते हैं ना, अगर आप नेचर में कुछ पॉजिटिविटी डालोगे तो पॉजिटिविटी वापस आएगी। कि अगर आपने आम का पेड़ लगाया तो आम के फल ही मिलेंगे आपको। तो किसी ज़रूरतमंद तक ये वीडियो पहुंचे, इसी उम्मीद से प्लीज़ इसको शेयर कर दो। मेरा इसमें कोई पर्सनल इंटरेस्ट नहीं है, मेरे लिए दस बच्चे देखें, बीस देखें, पचास देखें, हज़ार देखें, सौ देखें, बात बराबर है। मेरे लिए एक बच्चे का भी फायदा हो गया ना, मेरी वीडियो काम किया, इसका मतलब क्लियर। <coughs> चलिए स्टूडेंट देखें जरा, देखो सबसे इंपॉर्टेंट जो है ना, सबसे पहला प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है।
है क्या? <coughs> अब देखो, मैं अगर आप, मैंने थोड़े दिन पहले ना एक वीडियो डाली परमुटेशन कॉम्बिनेशन का माइक्रो लेक्चर, उसमें I think एक क्वेश्चन था 2023 का, एक क्वेश्चन था 2017 का। कई बच्चों ने कहा सर ऐसा क्वेश्चन तो आज तक आया ही नहीं, ऐसा क्वेश्चन तो मतलब हमने देखा ही नहीं। ट्रूली कहूं 2023 का कोई भी ऐसा क्वेश्चन नहीं था जो पिछले प्रीवियस ईयर के पेपरों से रिलेटेड नहीं था। एक भी क्वेश्चन आप मुझे दिखा दो, एक भी क्वेश्चन आप मुझे दिखा दो, मैं मान जाऊंगा। जब था ही नहीं तो आप क्या करोगे? तो जब भी आप पेपर की तैयारी करें ना, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन जरूर करने हैं, प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस। इन प्रीवियस ईयर क्वेश्चन से होगा क्या, मुझे सबसे पहले क्या पता चलेगा? चेंज इन ट्रेंड। इन पॉइंट्स को भी समझेंगे, चेंज इन ट्रेंड का पता चलेगा स्टूडेंट्स, क्लियर। नंबर दो पे क्या पता चलेगा? Change in level of questions, ठीक है। नंबर तीन पे क्या पता चलेगा? <coughs> इंपॉर्टेंट चैप्टर, मुझे इंपॉर्टेंट चैप्टर का पता चलेगा, ठीक है। नंबर चार पे क्या पता चलेगा? अप्रोच टू फॉलो। <coughs> अब इस एक पॉइंट पे चार पॉइंट्स हैं कि क्यों मेरा जो प्रीवियस ईयर के एक एनालिसिस है, क्यों प्रीवियस ईयर क्वेश्चन जरूरी है। सबसे पहले जो आप लोगों ने इतना रोला मचाया ना कि 2023 में तो ऐसे पेपर आकर कभी आए नहीं, वो क्या था? वो एक्चुअली चेंज ऑफ ट्रेंड था आपका, कि एग्जामिनर ने क्या किया, पिछले क्वेश्चन की इंपॉर्टेंट क्वेश्चन उठा के डाल दिए, वो चेंज ऑफ ट्रेंड हो गया। नंबर दो पे क्या, change in level of questions, मतलब जब आप जैसे 2017 में आसान क्वेश्चन आते थे, 16 में थोड़े मुश्किल आए, या 18 की बात करना सॉरी मुश्किल है, 19 में थोड़े और, 20 21 22 23, तो जब आप प्रीवियस पाँच छः साल के पेपर्स कर लोगे ना तो आपको पता चलेगा हाँ यार ये तो आसान क्वेश्चन आ रहे थे और क्वेश्चन का लेवल भी हल्का था, क्वेश्चन की स्टेटमेंट भी छोटी थी। बट जैसे जैसे हम तेरह चौदह माफ कीजिएगा सत्रह अठारह उन्नीस बीस इक्कीस बाईस तेईस तक आए, तो यहाँ पे क्या हुआ, change in question of the level का मुझे बेसिकली पता चलना शुरू हुआ। कैसे शुरू हुआ वो, जब मैंने क्या किया, जब मैंने इसको देखा कि इसको प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को देखना शुरू किया मैंने, क्लियर। नंबर तीन पे क्या है, इंपॉर्टेंट चैप्टर। मुझे कैसे पता चलेगा कि नंबर सिस्टम इंपॉर्टेंट है? आज के टाइम में सबसे ज्यादा मुश्किल क्या लग रहा है आपको? नंबर सिस्टम। तीन सौ पचपन रुपए का माइक्रो कोर्स करके देखो, सबसे आसान यही लगेगा आपको।
क्लियर है? मुझे क्या पता चल रहा है, मुझे इंपॉर्टेंट चैप्टर्स का पता चल रहा है। <coughs> ठीक है, नंबर चार पे क्या है, अप्रोच टू फॉलो, की अगर मुझे कोई चैप्टर मुश्किल लग भी रहा है तो मुझे क्या अप्रोच करनी चाहिए, क्या मुझे पूरा कोर्स करना चाहिए या सिर्फ माइक्रो कोर्स से काम चल जाएगा। क्लियर? तो ये एक इंपॉर्टेंट आपके पर्सपेक्टिव है जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन से मुझे देखने को मिलेगा, जो मुझे बेसिकली जानना भी है। ठीक है, तो ये हो गया प्रीवियस ईयर क्वेश्चन क्यों जरूरी है। <coughs> नंबर दो, अगर आपको Negative Marking अवॉइड करनी है, दूसरा इंपॉर्टेंट आपके पास जो प्रोस्पेक्टिव रहने वाला, जो अप्रोच रहने वाली, प्रैक्टिस मोर क्वेश्चंस। देखो आपके पास होता क्या है, जब कोई नया क्वेश्चन आता है ना, तब हाथ पांव फूलने शुरू होते हैं, तब क्या लगता है कि यार ये तो नए लेवल का क्वेश्चन हमने भी किया ही नहीं। अब practice more questions, why have to practice more questions? कि अगर आप कॉम्प्रिहेंशन की बात करते हो, कॉम्प्रिहेंशन के बहुत सारे क्वेश्चन सॉल्व कर लो, ज्यादा रीडिंग हैबिट बना लो, reasoning का तो अच्छे अच्छे टॉपिक्स उठा लो, क्वांट का तो नए नए क्वेश्चन कर लो, जहां से जो मिलता है उठा के करना शुरू करो। रीजन क्या है, वहां से आपकी कॉन्सेप्ट बिल्डिंग होगी, कॉन्सेप्ट <coughs> वहां से मेरी कॉन्सेप्ट बिल्डिंग का मतलब क्या है स्टूडेंट, कि एक कॉन्सेप्ट का बिल्डअप होना शुरू होगा। कि अगर परसेंटेज का पॉपुलेशन से रिलेटेड कोई क्वेश्चन है तो डेफिनेटली वो पॉपुलेशन का क्वेश्चन, जैसे वो एक क्वेश्चन था, आ, क्या नाम है, मेरे को भी थोड़े दिन पहले मैंने माइक्रो के लेक्चर्स में भी कराया था कि वन थर्ड डिक्रीज हो रही है, कुछ ऐसा कुछ क्वेश्चन था, तो उसमें कुछ नहीं करना था, सिर्फ रेशो जनरेट होनी थी। ठीक है, तो उसमें क्या होना था, एक रेशो जनरेट होनी थी और कुछ भी नहीं होना था कि वन थर्ड ऐसा कुछ क्वेश्चन था कि वन थर्ड पॉपुलेशन डिक्रीज होगी आफ्टर फाइव ईयर्स, कितना क्या रेशो बनेगा, ऐसा कुछ क्वेश्चन था। क्लियर? वो माइक्रो लेक्चर्स में मिल जाएगा आपको। तो अगर कुछ भी देखो, मैं पहले कहता हूं एक क्वेश्चन दिए कि जैसे बोलता हूं प्रिंसिपल मेरे पास टेन थाउजेंड है या थाउजेंड रुपीज है, क्लियर है, रेट ऑफ इंटरेस्ट टेन परसेंट है, मुझे बताओ दो साल के बाद प्रिंसिपल और अमाउंट का रेशो कितना रहेगा। दो आपके पास पर्सपेक्टिव है, देखो थाउजेंड था, इसका वन बाय टेन क्या होगा, हंड्रेड होगा, इसका वन बाय टेन हंड्रेड होगा, इसका वन बाय टेन कितना होगा, टेन, यानी कितना बारह सौ दस हो गया। वन ये हो गया अमाउंट और ये हो गया मेरे प्रिंसिपल, तो कितना खास सौ रेशो एक सौ इक्कीस। बट अगर आपने प्रीवियस ईयर क्वेश्चन ऐसे ऐसे किया हो तो आप क्या बोलोगे, सर ये तो परसेंटेज से रिलेटेड क्वेश्चन है, प्रैक्टिस मोर क्वेश्चन, परसेंटेज से रिलेटेड क्वेश्चन है। कैसे कि अगर परसेंटेज में पूछा हो किसी की पॉपुलेशन दस परसेंट से बढ़ रही है, दो साल बाद कितनी होगी, दस से ग्यारह, दस से ग्यारह, यानी जो पॉपुलेशन मेरे पास सौ थी वो कितनी हो जाएगी, एक सौ इक्कीस। बताओ जरा इस क्वेश्चन में क्या दिक्कत है, दोनों सेम है, बट वो क्वेश्चन किसका कंपाउंड इंटरेस्ट का, ये क्वेश्चन किसका आपका परसेंटेज का। That is a big difference between जब आपने नंबर ऑफ क्वेश्चन प्रैक्टिस नहीं की होती। ठीक है, एक जो क्वेश्चन प्रैक्टिस कर चुका बच्चा जिसने मल्टीपल क्वेश्चन किए, बहुत सारे क्वेश्चन किए, परसेंटेज के बहुत सारे किए, उसने सिंपल कंपाउंड इंटरेस्ट तो बता पाएगा कि क्वेश्चन में कुछ नहीं है, क्वेश्चन सेम है, सिर्फ आपको लैंग्वेज चेंज कर दी गया, कुछ नहीं, that's it. इसीलिए नंबर ऑफ क्वेश्चन की प्रैक्टिस की बहुत जरूरत है कि अगर कोई नया क्वेश्चन है ना तो वो कहीं ना कहीं ऐसा लगे कि हाँ कहीं ना कहीं कॉन्सेप्ट किया हुआ है।
मैं मानता हूँ अस्सी में से कोई पांच क्वेश्चन ऐसे होंगे जो बिल्कुल नहीं होंगे, but what about seventy five question, वो तो हमारे हाथ में ना, उन्हें तो हमें करना ही करना है। क्लियर? बट हमें पहले क्या अप्रोच लगानी है कि सत्ताईस क्वेश्चन कहाँ से उठाएं। <coughs> नंबर तीन पे गया मॉक टेस्ट। देखो मॉक टेस्ट सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आपकी किसी भी लेवल की तैयारी के लिए। दुनिया का कोई भी एग्जाम हो, अगर आपने मॉक टेस्ट के बिना वो देने गए ना, तो मेरे हिसाब से सफलता कदम नहीं चूमती है मैक्सिमम टाइम। रीज़न क्या है इसका, मॉक टेस्ट क्या होता है? ये एक तरह से आपकी, ये एक तरह से आपका क्या होता है, टेस्ट बिफोर फाइनल एग्जाम। <coughs> कि फाइनल एग्जाम से पहले आप अपने आप को टेस्ट कर रहे हो कि क्या जो मेरा लेवल है वो एग्जाम के मैच का बैठ भी रहा है कि नहीं बैठ रहा। रैंडम क्वेश्चंस होंगे, कोई जरूरी नहीं है कि मॉक टेस्ट से रिलेटेड क्वेश्चन ही एग्जाम में आए। क्या पता मॉक टेस्ट आपने लगा एक भी क्वेश्चन आए, बट कोई स्टैंडर्ड जो मॉक टेस्ट सीरीज होगी ना, जो abhimanu IAS की टेस्ट सीरीज होगी, वो क्या करेगी, वो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन से रिलेटेड आपका टेस्ट बनाएगी कि प्रीवियस पांच साल में इस तरह के क्वेश्चन आए हैं तो इसी लेवल का टेस्ट हमने बनाना है। क्लियर? मॉक टेस्ट सीरीज आपका एक तरह से आईना है। <coughs> और एक बात और याद रखना, सपोज करो मॉक टेस्ट में आपके सौ नंबर, तो फाइनल एग्जाम में नब्बे के आसपास ही भटकोगे, उसके ऊपर नहीं आ सकते। हमेशा पाँच सात दस नंबर का फर्क रहता है, कम ही आता है, ज़्यादा बहुत रेयर केसेस में आएंगे कि पेपर बहुत ज़्यादा आसान आ गया तब, या आपने जो मॉक टेस्ट सीरीज अटैम्प्ट की है बहुत ज़्यादा स्टैंडर्ड लेवल की, बहुत ज़्यादा हाई लेवल की है। बट मैं ये भी नहीं कहूँगा कि बहुत ज़्यादा हाई लेवल की मॉक टेस्ट सीरीज करो, क्योंकि उससे क्या होगा, अगर क्वेश्चन सॉल्व ना हो वो डीमोरलाइजेशन आपको पैदा करवाएगी। क्लियर? तो Negative Marking अवॉइड करने के लिए मॉक टेस्ट है, बिकॉज यहाँ से बहुत कुछ फीचर्स हमें पता चलेंगे, कितने क्वेश्चन गलत हो रहे हैं, कितने सही हो रहे हैं। क्लियर? नेक्स्ट देखिए, एनालिसिस मॉक टेस्ट <coughs> रिजल्ट। कहने का मतलब क्या है कि जब आपने मॉक टेस्ट दे लिया, ठीक है, जब आपने एक मॉक टेस्ट दे लिया, एक मॉक टेस्ट लगा लिया, उसके बाद क्या करो, इसको एनालाइज करो। कहने का मतलब क्या है, इसको बैठ के निहारो, देखो कौन कौन सा क्वेश्चन गलत है और क्यों गलत है। कि अगर कोई क्वेश्चन रॉन्ग है मेरा, सपोज करो कोई क्वेश्चन मेरा रॉन्ग है, ठीक है, तो क्वेश्चन आंसर ढूंढो वाई रॉन्ग, इसका आंसर ढूंढो, उसको सॉल्व करो और ट्राई करो कि इन फ्यूचर जब भी ऐसा कोई क्वेश्चन है उसको गलत ना करो। क्लियर? क्योंकि Negative Marking अवॉइड करने का कोई तरीका नहीं आपके पास। ये सारे जो मैंने पॉइंट्स बता रहा हूँ <coughs> you have to practice in your regular regular basis पे आपको इन चीज़ों की प्रैक्टिस करनी पड़ेगी। We can't say कि एक दिन में हो जाएगा, we can't say. Basically बात करूँ, मैं कहूँ एक दिन में नहीं हो सकता, ये रेगुलर की आपकी प्रैक्टिस है।
समझ आई बात? आपको अगर अवॉइड करना है Negative Marking तो आपको मॉक टेस्ट देखिए उसके रिजल्ट को देखना पड़ेगा कि जो आपके क्वेश्चन गलत हो रहा है वो क्यों गलत हो रहे हैं, जो आप Negative Marking कर रहे हो क्या उसका आपने आंसर। कई बार ऐसा भी होता है, देखो मैं बताता हूँ, एक बच्चा आया, सर मेरा ना Negative Marking ना इस पेपर में ज़्यादा होगी, कोई मॉक टेस्ट लगाया उसने, जब मैंने देखा उसने ग्यारह क्वेश्चन गलत थे, ग्यारह में से तीन क्वेश्चन का उसने आंसर ठीक किया बट वहाँ मार्किंग गलत की हुई थी। तो ये भी होता है जल्दबाजी में, तो मॉक टेस्ट सीरीज इसलिए भी चाहिए कि कई बार ऐसा होता है क्वेश्चन सही है बट उसकी मार्किंग आपने वहाँ गलत कर दी, तो जल्दबाजी में ये काम नहीं करना आपने। क्लियर? <coughs> नेक्स्ट क्या मेरे पास देखो, <coughs> work on wrong attempts and questions. कहने का मतलब क्या है, मैंने भी बताया कि जो आपने क्वेश्चन गलत किए हैं, जो भी क्वेश्चन आपने गलत किए ना उनके ऊपर काम करो, देखो कि आपने जो रॉन्ग अटेम्प्टेशन की है वो क्यों गलत हुआ है, क्या उन क्वेश्चन का अवॉइड किया जा सकता था, क्या जबरदस्ती तो नहीं किया आपने क्वेश्चन के साथ कि वो क्वेश्चन कह रहा है भाई रुक जा बाद में कर लियो, बट आपने क्या कहा जल्दबाजी में फ्लो में कर दिया। क्लियर? रीडिंग हैबिट बनाइए, क्वेश्चन को स्किप करने की आदत डालो, शायद नेक्स्ट मेरे पास वही होगा। क्लियर? स्किपिंग द क्वेश्चन, ये एक आर्ट है, कला है। <coughs> बेसिकली मैं बात करूं क्वेश्चन को स्किप करना एक आर्ट है। होता क्या है, जब आप मॉक टेस्ट नहीं लगाते ना तो आपके दिल में क्या होता है, नहीं यार क्वेश्चन कर ले, बट जब आप मॉक टेस्ट लगाओगे ना वहां पे आपको पेपर में बैठ के पेपर वाली फील आएगी, फिर आपको वहां पता चलेगा कि किस तरह के क्वेश्चन को अटेम्प्ट करना है, किस तरह के क्वेश्चन को छोड़ना है, या किस तरह के क्वेश्चन को मार्क लगा के छोड़ देना, फिर रिमार्क फॉर रिव्यू यानी बाद में देखेंगे इसको। क्लियर? तो ये सब पॉइंट्स वो हैं जो बहुत इंपॉर्टेंट है आपकी Negative Marking को रोकने के लिए, बिकॉज Negative Marking बहुत सारे बच्चों के लिए एक मतलब खाई का काम करती है कि बस उसे निकलना बड़ा मुश्किल है। क्योंकि सपोज करो, फिर मैं कहता हूं बॉर्डर लाइन पे खड़े हो आप, एक क्वेश्चन गलत तो आप आउट, एक क्वेश्चन सही तो आप इन। तो मैं नहीं चाहूंगा, कई बच्चे मल्टीपल Negative Marking करवाते हैं, वो एक गलत चीज है, ये चीजें करनी ही नहीं है हमने। तो प्लीज Negative Marking को आपने अवॉइड करना, रेगुलर प्रैक्टिस। और सबसे अच्छा तरीका क्या, रेगुलर प्रैक्टिस, रेगुलर बेसिस पे आप छोटे छोटे आप मॉक टेस्ट दीजिए, दस दस पंद्रह पंद्रह क्वेश्चन के खुद ही बना के दे लो, क्या दिक्कत है, ठीक है। कोई रैंडम वर्कशीट उठा लो, असाइनमेंट उठा लो, कुछ प्रीवियस ईयर के पेपर उठा लो, चौदह पंद्रह के पेपर उठा लो, क्या पहले भी इस क्वेश्चन करके देखने, मैं देखता हूँ देखती हूँ कितने क्वेश्चन इसमें से ठीक कर सकता हूँ, मैं कर सकता हूँ, दैट्स इट। तो ये सारी चीजें आपको बहुत आगे लेके जाएंगी एक नॉर्मल स्टूडेंट से अगर आप डेली लाइफ में करोगे। सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट क्या है, try new type pattern question. देखो होता क्या है, मैंने शुरू में बताया, जब कोई न्यू क्वेश्चन एग्जाम में आया, ठीक है, <clears throat> जब नया क्वेश्चन को एग्जाम में आया तो एक डर बैठ जाता है, यार एक क्वेश्चन आ गया। सपोज करो दो से पांच, दो से तीन क्वेश्चन लगातार न्यू पैटर्न के आ गए, तो क्या होएगा, हाथ पांव फूलने लग जाते हैं, यार पता नहीं होगा कि नहीं होगा। और जहां पे एक ये आ गया ना अंदर फीलिंग होगा कि नहीं होगा, फिर समझ लो फिर नहीं होता, आनी नीचे फीलिंग। उसका सबसे तरीका क्या है, न्यू पैटर्न के क्वेश्चन फाइंड आउट करो। एग्जामिनर भी तो कैसे क्वेश्चन ला ही रहा है, इन पांच में से एक क्वेश्चन भी हो गया, पांच क्वेश्चन में से जो दो तीन क्वेश्चन चार क्वेश्चन नए पैटर्न के, एक क्वेश्चन भी अगर उनमें से हो गया, आपका काम खत्म हो गया। क्यों फालतू उन क्वेश्चन को छेड़ना है? बट अगर वो न्यू पैटर्न का क्वेश्चन आपसे हो गया ना, तो एक कहते हैं ना उत्साहित हो जाओगे, अच्छे के लिए वो पॉजिटिव इंटेंट देगा आपको कि नहीं ऐसा क्वेश्चन हमने कहीं देखा था या नहीं किया था, बट मैंने आज कर लिया। Clear? These are some unique method which will provide your push in the examination hall. Clear? तो प्लीज इस वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करना आपने, बिकॉज ये बहुत इंपॉर्टेंट है। थैंक यू। सारे के सारे लिंक मिलेंगे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। Thank you students. Like share subscribe जरूर करो, बिकॉज हमें नेगेटिव मार्किंग जी हाँ नहीं करनी। Thank you.